हेलो एस्पिरेंट्स स्वागत है आप सभी का संकल CAC चैनल पर और जैसा सी सेट 2022 का सॉलूसन देख रहे हैं बिना टाइम वेस्ट ही अगले कोस्चन पर चलते हैं 25 इसमें ये कोस्चन स्टेट्मेंट का कोस्चन है प्योर रिजनिंग इसमें काम आएगा ठीक है देखते हैं एक्स का भाई है ये सवाल पूछ रहा है तो अब देखते हैं स्टेट्मेंट क्या है स्टेट्मेंट वन है एक्स इस ब्रदर ऑफ वाई एड वाई इस ब्रदर ऑफ जेड एक्स जो है वाई का ब्रदर है एड वाई इस ब्रदर ऑफ जेड ठीक है एक्स वाई जेड आर लिंक्स है, तो options बताईए, मैंने तो सब कुछ बताईए दिया है, इसमें से क्या होगा, प्लीज कमेंट करें, मेरे previous वीडियो को देखने के लिए मेरे playlist में जाए, उपर आई बटन पर आ रहा होगा, इसमें देखिए, जो statement का रहा है कि X is brother of Y, तो X का तो फिर gender पता चल गया कि male है, ठीक है न, male का जो है gender, ऐसे denote करेंगे और female का जनरली जो plus sign से denote करते हैं, तो इसमें X is brother of Y में X तो male हो गया, and Y is brother of Z में भी Y का gender male पता चल गया, लेकिन Z का gender इस statement से पता नहीं चल रहा, statement once है, ठीक है न, तो statement one तो sufficient नहीं है, फिर statement two क्या है, X, Y, Z are siblings, यह मतलब तीनों है, जो भाई बहन रिष्टे में हैं, तो इससे भी clear नहीं हो रहा है, statement two से भी clear नहीं हो पा रहा है, तो दोनों statement से clear नहीं हो रहा है, तो इसी कारण से, जो option D इसका सही हो जागा, बोथ statement one और statement two are not sufficient to answer the question, तो simple reasoning है, statement पढ़ना है, और उसको नहीं लगे, तो दो तीन बार भी पढ़के, solution के तरफ approach करना है, आसान question था, वीडियो का solution अच्छा लगा हो तो क्रिपया, like और subscribe करें, दोस्तों में भी share करें,